हेलो बच्चों, good morning everyone and today we are with another session of biology जिसमें हम लोग बेटा डिस्कस करने वाले हैं। क्वेश्चन पेपर डिस्कस करेंगे जो Sunday monthly assessment test two M A T two में जो अपना पेपर हुआ था आईसीएसई टेंथ का चैप्टर था बेटा cell cycle, cell division and structure of chromosome, ये चैप्टर था। इसके ऊपर जो क्वेश्चन हमने एमसीक्यूज बेस्ड टेस्ट लिया था उसका बेटा पेपर डिस्कशन है आज, ठीक है। तो चलो विदाउट एनी डिले स्टार्ट करते हैं। तो सब एमसीक्यूज है बेटा, ठीक है। तो देखते हैं, सबसे पहला क्वेश्चन दिया गया है बैक्टीरियम डिवाइड, मतलब कि बैक्टीरिया वो डिवाइड करता है 35 मिनट में डिवाइड करता है। कल्चर में हमारे पास क्या है बेटा, 10 सेल हैं, ठीक है, एक मतलब पर एमएल, एक एमएल में बेटा क्या है 10 सेल्स हैं, जो कि मतलब बेटा 175 मिनट्स तक हमने इसको क्या किया बेटा, इसको ग्रो करवाया। What will be the cell concentration per ML after 175 minutes. बेटा बैक्टीरिया का जो होता है, जो अपना बेसिकली जो आपका जो यूनिट होती है ना बैक्टीरिया को मतलब काउंट करने का बेटा, वो होता है आपका सी एफ यू पर एम एल होती है बेटा। क्या होती है बेटा, सी एफ यू पर एम एल, मतलब सेल्स फॉर्मिंग यूनिट, या हम बोलेंगे कॉलोनी फॉर्मिंग यूनिट। क्या कहेंगे बेटा, कॉलोनी फॉर्मिंग यूनिट, ठीक है, पर एम एल, जिसको यहाँ पे लिखा गया है सेल्स फॉर एम एल लिखा गया है, सेल्स फॉर एम एल लिखा गया है बेटा, ठीक है। तो सेल्स फॉर एम एल को हम यहाँ पे देखते हैं कि मतलब यहाँ पे दिया गया आपको 10 सेल्स दिया गया है, ठीक है। तो 10 सेल्स फॉर एम एल दिया गया है, सेल्स पर एम एल दिया गया है, और बोल रहा है कि हर 35 मिनट में बेटा क्या होती है, ये डबल होती है, ठीक है। एंड दूसरा ये है आपका 175 मिनट्स हमने इसको क्या किया है, कल्चर किया है, तो, तो ठीक है। तो अगर 175 मिनट हमने कल्चर किया है तो उसमें आपका कितने टाइम हम यहाँ पे डिवाइड कर सकते हैं, अगर 175 अपन 35 कर दें तो हमें 5 बार बेटा यहाँ पे क्या होगी, सेल को डिवाइड करने के लिए समय मिलने वाला है, ठीक है। तो 10 को बेटा हम यहाँ पे ऐसे लिख देते हैं, 1 इंटू टेन कर देते हैं at the time what time 0, ठीक है। जब 35 मिनट हो जाएगी बेटा ये क्या हो जाएगा, डबल हो जाएगा, 2 इंटू टेन हो जाएगी। जब आपका 70 मिनट हो जाएगा तो आपका यहाँ पे हो जाएगा 4 इंटू टेन, एंड जब आपका हो जाएगा 105, 35 मिनट्स अगेन, तो यहाँ पे हो जाएगा 8 इंटू टेन, देन आपका हो जाएगा 140, 140 मिनट्स, तो 140 मिनट्स हो जाएगा तो बेटा 16 इंटू टेन हो जाएगा। एंड जब आपका जाएगा 175, 35 मिनट्स अगेन, तो यहाँ पे हो जाएगा बेटा 32 इंटू टेन, तो जो कि बेटा आपका ये आंसर आएगा 32 इंटू टेन आने वाला है बेटा यहाँ पे। तो अगर हम यहाँ पे ऑप्शन देखें बेटा, यहाँ पे हमें दिया गया 5 इंटू टेन दिया गया, 32 इंटू टेन, देन आपको दिया गया 35 into ten and 174 into ten, तो आपका ऑप्शन सी आएगा राइट आंसर बेटा, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
During the cell division, cell division के दौरान the spindle fibers attach to the chromosomes at a region. जब सेल डिवाइड करने जाता है तो उस टाइम में जो आपका स्पिंडल फाइबर क्रोमोसोम के जो सेंट्रोमियर है उसके ऊपर एक पॉइंट के ऊपर क्या होता है बेटा, अटैच होता है। अगर मैं एक टिपिकली अगर मैं क्रोमोसोम का स्ट्रक्चर बनाऊं तो ये बेटा एक क्रोमोसोम है, इसको मैं करता हूं डुप्लीकेटेड कर देता हूं, ये हो गया बेटा डुप्लीकेटेड क्रोमोसोम, ये बेटा हो गया आपका सेंट्रोमियर। अब बोल रहा है कि सेंट्रोमियर के कौन से पॉइंट में स्पिंडल फाइबर अटैच होती है, जो पॉइंट में अटैच होती है तो उसको बेटा हम क्या कहते हैं, क्या कहते हैं, काइनेटोकोर कहते हैं बेटा, ठीक है, ठीक है, इसको क्या कहते हैं बेटा, काइनेटोकोर कहते हैं, ठीक है। तो ये हो गया मान लो आपका spindle fibre, this is spindle fibre, white वाला स्पिंडल फाइबर है, रेड वाला बेटा काइनेटोकोर है, एंड जो बीच में जो आपको सेंटर में जो आपको येलो दिख रहा है ये वाला, दिस इज द सेंट्रोमियर, ठीक है। तो अभी ऑप्शन में देखें कौन सा दिया गया, ड्यूरिंग द सेल डिवीजन कौन सा होगा बेटा, सेंट्रोजोम तो होगा नहीं, अब दिया गया kinetochore, this is the right answer, बाकी सेंट्रियोल सेंट्रोमियर नहीं होने वाला बेटा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, which of the following statement is true, इनमें से कौन सा स्टेटमेंट बेटा सही है। सबसे पहले दिया गया cell plate represents middle lamella. जब सेल प्लेट होती है प्लांट में, जब साइटोकाइनेसिस होती है उस टाइम में सेल प्लेट के दौर के द्वारा ये बेटा क्या होता है, डिवाइड होती है, साइटोकाइनेसिस होती है between the walls of two adjacent cell. दो सेल के बीच में क्या होती है, सेल प्लेट बनती है और जिसके वजह से वो आगे जाके मिडल लामेला बनाता है। बिल्कुल सही स्टेटमेंट है बेटा, ठीक है। Next, at the time of cytokinesis, cytokinesis के दौरान organelles like mitochondria and plastid, like chloroplast हो गया, माइटोकॉन्ड्रिया हो गया, ठीक है, get distributed between the two daughter cells. बिल्कुल साइटोकाइनेसिस के दौरान बेटा आपका साइटोप्लाज्म का ही डिवीजन होने वाला है, ये स्टेटमेंट भी बेटा आपका क्या है, सही है। नेक्स्ट हम बात करते हैं cytokinesis in plant cell is centrifugal. बोल रहा है कि जो प्लांट सेल में बेटा जो साइटोकाइनेसिस होती है वो सेंट्रीफ्यूगल होती है एंड सेल प्लेट फॉर्मेशन के द्वारा होता है। एंड एनिमल सेल में सेम थिंग आपका कैसे होता है, सेल फॉरोइंग मेथड में होता है। थोड़ा सा इसको अगर हम देखें यहाँ पे, ठीक है, तो बच्चों अगर हम बात करें यहाँ पे एनिमल की बात करें तो एनिमल में बेटा क्या होती है ना, आपका सेल का फोरो कुछ इस तरीके से फॉर्मेशन होती है, जिसमें यहाँ पे एक न्यूक्लियस बन चुका होता है, यहाँ पे न्यूक्लियस बन चुकी होती है, तो यहाँ पे सेल मेम्ब्रेन जो है अंदर की तरफ धस रहा है, तो इसको हम सेल फोरो मेथड कहते हैं। और यहाँ पे देखो पेरीफेरी टू सेंटर की तरफ आ रहा है, पेरीफेरी टू सेंटर की तरफ आ रहा है, तो इसको बेटा हम कहते हैं सेंट्रीपेटल। बट सेम टाइम अगर हम प्लांट की बात करें तो प्लांट में बेटा सेल वॉल रिजिड होती है, जिसके वजह से बेटा ये तो अंदर धस नहीं सकता, तो जिसके वजह से आपका यहाँ पे क्या होता है, ये हो गया बेटा आपका सेल मेम्ब्रेन। अब यहाँ पे क्या होती है, सेंटर में एक स्ट्रक्चर बनती है, यहाँ पे दो न्यूक्लियस ऑलरेडी है, मतलब डिवाइड हो चुका है, कार्योकाइनेसिस खत्म हो चुका है। तो ये सेल प्लेट क्या होगा आपका दोनों डायरेक्शन, चारों डायरेक्शन, 360 डायरेक्शन में क्या करने वाला है, एक्सपांड होने वाला है, जिसके वजह से ये पूरा आपका कंप्लीट ये आपका सेपरेशन हो जाएगा, दो पार्ट में डिवाइड हो जाएंगे। तो यहाँ पे क्या हुआ ना, सेंटर से पेरीफेरी की तरफ जा रहा है डायरेक्शन, अगर देखें सेंटर टू पेरीफेरी, तो इसको बेटा कहते हैं सेंट्रीफ्यूगल टाइप कहते हैं बेटा। सेल प्लेट सेंट्रीफ्यूगल टाइप होता है, सेल फोरो जो बेटा होती है आपका सेंट्रीपेटल टाइप का होता है। तो अगर हम यहाँ पे अगर क्वेश्चन में देखें तो क्वेश्चन में आपको जो दिया गया है तो क्वेश्चन में आपको दिया गया cytokinesis plant cell is centrifugal in cell plate method and same thing आपका क्या होती है एनिमल सेल में कैसा होता है बेटा, furrowing and cleavage and centripetal type के होते हैं। बिल्कुल सही स्टेटमेंट है, ये भी बेटा सही है, तो इसीलिए हमारा करेक्ट ऑप्शन आएगा डी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, cytokinesis in animal cell takes place by, अभी अभी हमने डिस्कस किया साइटोकाइनेसिस इन एनिमल सेल कैसा होगा बेटा, सेल फॉरोइंग मेथड होगा, डेस डायरेक्शन ये आपका होगा मतलब पेरिफेरी टू सेंटर, तो सेंट्रीपेटल टाइप का होगा। एंड एनिमल्स प्लांट सेल में क्या होगा बेटा, प्लांट सेल में सेल प्लेट माध्यम से होगा and in direction of a centrifugal, ठीक है। तो सेंट्रीफ्यूगल, तो यहाँ पर अगर ऑप्शन मैच करें तो सबसे पहला आपका फॉलोइंग आ जाएगा, centripetal, cell plate and centrifugal आपका आ जाएगा। ये हो गया आपका क्वेश्चन नंबर फोर का ऑप्शन बी है बेटा, ठीक है। Plant cell do not divide their cytoplasm by forming a furrow in cell membrane like animal cell. Animal cell में जैसे सेल फॉरो होती है वैसे प्लांट में सेल फॉरो नहीं होता। क्यों नहीं होता है? क्योंकि सेल वॉल जो होता है बेटा काफी रिजिड स्ट्रक्चर होती है, जिसके वजह से ये अंदर की तरफ आपका सेल फॉरो नहीं हो सकता है बेटा, ठीक है। तो सबसे पहला यहाँ पे ऑप्शन दिया गया plant cell do not have centrioles, इससे कोई लेन देन नहीं है। Cell wall formation begins with the formation of cell plate, वो ठीक है, सेल वॉल का फॉर्मेशन जो है, सेल वॉल फॉर्मेशन आपका सेल प्लेट से शुरू होता है, वो बात ठीक है, बट हमें क्वेश्चन में ये दिया है कि एनिमल में जैसे सेल फॉरो होती है तो प्लांट में क्यों नहीं होता, प्लांट में ना होने का कारण क्या है? Cell plate represent middle lamella, हाँ ये भी सही स्टेटमेंट है according to cell plate, but according to our question सही स्टेटमेंट नहीं है। Plant cells are enclosed by relatively inextensible wall, जो सेल वॉल है वो क्या होता है, रिजिड होता है, टफ होता है, इनएक्सटेंसिबल होता है, इलास्टिक नहीं होता है, इनइलास्टिक होता है, जिसके वजह से हमारा इस कारण के वजह से क्या होने वाला है ना, आपका सेल फोरो जो है वो आपका प्लांट में नहीं होता है, सेल प्लेट होती है बेटा, ठीक है। Next question, given below are two statement, दो स्टेटमेंट दिया गया, एक एसर्शन है, एक रीजन है। स्टेटमेंट पढ़ लेते हैं पहले, चेक कर लेते हैं। The growth of multicellular organism is due to mitosis, बोल रहा है कि जो यूनि मल्टीसेलुलर ऑर्गेनिज्म जो है उनमें ग्रोथ आपका किसके वजह से होती है, माइटोसिस के कारण होती है। बिल्कुल सही है, नंबर ऑफ सेल इंक्रीज होती है, वेट, हाइट, वॉल्यूम, ये सब चीजें इंक्रीज होती है। Second, mitosis also called as equational cell division and offers genetic stability. बोल रहे हैं माइटोसिस जो है इसके कारण क्या होती है बेटा आपका ना, आपका इक्वल जो आपका इक्वेशनल सेल डिवीजन होती है, ये भी सही स्टेटमेंट है। जेनेटिक स्टेबिलिटी भी आता है, ये भी सही स्टेटमेंट है, ये भी ट्रू है, बट ये भी ट्रू है। बट अगर हम बात करें क्या ये जो आपका रीजन, रीजन वाला है क्या एसर्शन को एक्सप्लेन कर रहा है, बिल्कुल नहीं कर रहा। तो इसीलिए assertion and reason both are true, but reason is the not correct explanation of A. अब देख लेते हैं, एस ये दोनों तो होंगे ही नहीं, अब बच गया आपका both A and R the correct and R is the correct explanation नहीं है, तो इसीलिए हमारा ऑप्शन आ जाएगा बेटा कौन सा, last option D. Next, mitotic anaphase differs from metaphase. बेटा मैंने ये जब पढ़ाया था तो उस टाइम में क्वेश्चन बताया था आपको कि इस चीज को बहुत अच्छे से ध्यान देना कि म-, म-, जो आपका मेटाफेज एनाफेज में क्या क्रोमोसोम में डिफरेंसेस क्या आती है। पहले दिया गया mitotic anaphase differs from metaphase possessing. अब यहाँ पे क्वेश्चन बच्चे गड़बड़ियाँ क्या करते हैं, गड़बड़ियाँ करते हैं कि तो वो ऑप्शन ढूंढते हैं एनाफेज के अकॉर्डिंग, बट हमें दिया यहाँ पे differs from mitotic anaphase differs from metaphase in possessing. समझ आ रही बात? तो मेटाफेज में क्या है वो चीज अगर हम देखें तो अगर मैं आपको एक डायग्राम बना के बेटा दिखाऊं यहाँ पे तो कैसा बेसिकली आपका यहाँ पे होती है। तो ये आपका एक बेटा है, ये हो गया बेटा ये आपका मेटाफेज, राइट। तो मेटाफेज में अपन यहाँ पे हमने पढ़ा है कि इक्वेटोरियल प्लेन बनेगी। तो मैं क्या करता हूँ ना, क्रोमोसोम को कुछ ऐसे अलाइन कर दिया मैंने, यहाँ पे मैंने तीन क्रोमोसोम ले लिया और ये स्पिंडल फाइबर को बेटा अटैच कर दिया, ठीक है बेटा। ये हो गया आपका मेटाफेज हो गया, ठीक है। अब मेटाफेज के बाद बेटा क्या होगा, एनाफेज होगा। जब एनाफेज होगी तो ये क्या होंगे, जो आपका स्प्लिटिंग ऑफ सेंट्रोमियर होगी, तो जिसके वजह से जो ये तीन स्पिंडल फाइबर है एक एक क्रोमाटिड को लेके अपनी पोल की तरफ क्या करेंगे, मूव करेंगे बेटा, कुछ इस तरीके से होने वाला है, कुछ इस तरीके से होने वाला। अगर हम यहाँ पे अगर विजुअलाइज करें बेटा, यहाँ पे क्रोमोसोम कितने हैं, अगर मैं बात करूँ क्रोमोसोम, क्रोमोसोम नंबर की बात करूँ बेटा, यहाँ पे क्रोमोसोम नंबर तीन दिख रहे हैं, बट यहाँ पे क्रोमोसोम नंबर कितने दिख रहे हैं बेटा, छह, पहला। दूसरा, अगर मैं क्रोमाटिड की बात करूँ तो हर एक क्रोमोसोम जो डुप्लीकेटेड है, तो इसमें बेटा क्या है, दो क्रोमाटिड्स हैं, एक दूसरे के सिस्टर क्रोमाटिड्स हैं, यहाँ पे भी बेटा दो हैं, इसमें भी दो हैं। तो अगर मैं क्रोमाटिड की बात करूँ यहाँ पे बेटा, तो क्रोमाटिड यहाँ पे कितना आ जाती है, छह, इधर भी क्रोमाटिड बेटा कितना है, छह। तो मतलब number of chromatid remain same, ठीक है। तो ये बात कर रहे हैं हम मेटाफेज की, तो मेटाफेज एंड एनाफेज में क्रोमाटिड के पॉइंट ऑफ व्यू से कोई डिफरेंस नहीं है, बट क्रोमोसोम के पॉइंट ऑफ व्यू से डिफरेंस है। एनाफेज में क्रोमोसोम ज्यादा रहेंगे, मेटाफेज में क्रोमोसोम कम रहेगा। तो अब देख लेते हैं अपना ऑप्शन कौन सा मैच कर रहा है। तो सबसे पहला दिया गया same number of chromosome same number of chromatid, ये तो हो गया सीधा सीधा गलत। Second, half number of chromosome, metaphase में आधा नंबर ऑफ क्रोमोसोम रहेंगे and half number of chromatid, chromatid बेटा आपका सेम रहने वाला है, तो half number of chromosome and same number of chromatid, ये वाला ऑप्शन हो जाएगा आपका सही। नेक्स्ट दिया गया same number of chromosome and half number of chromatid, chromatid बेटा यहाँ पे आधा नहीं होती है, क्रोमोसोम सेम नहीं होता है, क्रोमोसोम ज्यादा हो जाती है, क्रोमेटिड सेम रहता है, तो इसलिए ऑप्शन बेटा सी है आपका आंसर, ठीक है। Next question number eight, which of the following option gives the correct sequence of events during the mitosis. Mitosis के दौरान कौन सा इवेंट हमें यहाँ पे दिखा रहा है, चलो देखते हैं। सबसे पहला दिया गया कंडेंसेशन, सब में दे दिया कंडेंसेशन बेटा, चलो मतलब कंडेंसेशन तो हो ही रहा है। चलो न्यूक्लियर मेम्ब्रेन डिसेंबल, मतलब जो न्यूक्लियर मेम्ब्रेन है वो क्या हो रही है, डिसेंबलिंग हो रही है, मतलब बेसिकली आपका डिसअपियरेंस हो रही है। अच्छा, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन डिसअपियर इधर भी सेकंड ऑप्शन में भी दिया है। थर्ड ऑप्शन में दिया है क्रॉसिंग ओवर, पकड़ा गया ये, ये आपका माइटोसिस में क्रॉसिंग ओवर नहीं होता है, तो सी ऑप्शन आपका गलत हो गया।
नेक्स्ट हम देख लेते हैं, अगर न्यूक्लियर मेम्ब्रेन अगर डिसअपियर हो रही है, उसके बाद क्रशिंग ओवर इधर भी दे दिया बेटा, तो इसलिए ये वाला ऑप्शन भी कट गया, ये आपका माइटोसिस में नहीं होता है क्रशिंग ओवर, ठीक है। एंड अब देखते हैं आपका क्या है, नेक्स्ट आपका दिया अरेंजमेंट एट द इक्वेटर, मतलब metaphase, then centromere, centromere division, centromere का सेपरेशन होगा, सेग्रीगेशन एंड टेलोफेज होगा। अच्छा, कंडेंसेशन डायरेक्टली आपका दे दिया यहाँ पे, arrangement at equator, centromere division, segregation हो गया, टेलोफेज हो गया। दिस इज मोस्ट अप्रोप्रिएट जो आपका है बेटा सेकंड ऑप्शन आ रही है, क्योंकि फोर्थ वाला ऑप्शन भी सिमिलर है, बट इसमें एक चीज जो आपका न्यूक्लियर मेम्ब्रेन डिसअपियर वाला है तो वो चीज यहाँ पे नहीं दिया है, जिसके वजह से सेकंड ऑप्शन हम चूज करेंगे rather than D. Next, select the correct option with respect to mitosis. Mitosis के अकॉर्डिंग हमें करेक्ट ऑप्शन ढूंढना है। सबसे पहले दिया गया chromatid starts moving towards the opposite poles in the telophase. बोल रहा है माइटोसिस के अकॉर्डिंग हमें सही स्टेज बतानी है, सही स्टेटमेंट बतानी है। बोल रहा है कि जो टेलोफेज है वो टेलोफेज के दौरान क्रोमेटिड्स अपोजिट पोल की तरफ मूव करेंगे बेटा, ये एनाफेज के दौरान होता है, ये बेटा हो गया गलत। सेकंड दिया गया है Golgi complex endoplasmic reticulum are still visible at the end of prophase. नहीं, प्रोफेज के एंड की तरफ सारे सेल ऑर्गेनेल क्या होते हैं बेटा, डिसअपियर होते हैं बेटा, ठीक है, तो इसलिए ये वाला स्टेटमेंट भी आपका हो गया गलत। Next, chromosomes moves to the spindle equator and get aligned along the equatorial plane of the metaphase. अगर हम यहाँ पे अगर देखें, ये देखो स्पिंडल इक्वेटर है, ये बेटा इक्वेटोरियल प्लेन है, यहाँ पे आपका क्रोमोसोम्स क्या होते हैं बेटा, अलाइन हो रही है, ठीक है, तो इसीलिए आपका ये मेटाफेज के दौरान होगा, ठीक है, तो दिया गया है आपको मेटाफेज है, इक्वेटोरियल प्लेट है, ठीक है, तो इक्वेटोरियल प्लेन में होगी, तो ये वाला स्टेटमेंट तो सही लग रहा है। अगला देख लेते हैं, chromatid separate but remains in the centre of the cell in the anaphase. बोल रहा है क्रोमेटिड जो है वो सेपरेट होंगे बट सेंटर में रहेंगे बेटा, सेंटर में नहीं रहते हैं, they are moving towards the poles, तो इसीलिए ये लास्ट वाला स्टेटमेंट क्या हो जाएगा बेटा आपका गलत हो जाएगा, तो आपका सही आंसर है बेटा सी। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर टेन देखते हैं। टेन में क्या दिया, match the column, column match करना बेटा, ठीक है, बड़ा आसान क्वेश्चन है। यहाँ पे देखो सबसे दिया गया है chromosome moves to the spindle equator, अभी अभी क्वेश्चन डिस्कस किया, वो बेटा कौन सा है ना, मेटाफेज, तो आपका यहाँ पे आ जाएगा मेट डी। सेकंड आपका दिया गया centromere split and chromatid separate, ये तो बेटा होता है आपका एनाफेज में, तो सी हो गया। पेयरिंग ऑफ होमोलोगस क्रोमोसोम, ये हमने पढ़ा था जाइगोटिन, जाइगो, जाइगो मतलब पेयर, तो यहाँ पे आ जाएगा बेटा बी। नेक्स्ट आपका दिया गया क्रॉसिंग ओवर, पकाइटिन स्टेज में होती है, तो आपका आ गया ए, तो सीक्वेंस आ जाएगा बेटा D C B A, first second third fourth D C B A, first second third fourth D C B A, किधर देख लो बेटा, फर्स्ट का डी आएगा, सी बी ए, ये वाला सी ऑप्शन राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर इलेवन, बढ़िया क्वेश्चन है ये, metaphase of mitosis, each chromosome consist of, her metaphase में जो माइटोसिस का मेटाफेज है उस दौरान जो आपका क्रोमोसोम होते हैं उस क्रोमोसोम में कितने क्रोमाटिड्स होंगे बेटा, क्रोमाटिड होंगे उसमें दो, दो क्रोमाटिड होते हैं। अगर हम बात करें यहाँ पे थोड़ा डायग्रामेटिकली देखने की कोशिश करते हैं, देख रहे हो आप यहाँ पे ये एक जो क्रोमोजोम की जो हम बात कर रहे हैं, ठीक है, तो अगर इस क्रोमोजोम की बात करें तो ये मेटाफेज में आप देख रहे हो यहाँ पे जो क्रोमोजोम्स है ये इसमें कैसा होगा बेटा, दो क्रोमाटिड्स है बेटा यहाँ पे, ठीक है, दो क्रोमाटिड्स है। चलो अगला देखते हैं क्या है ना, क्रोमाटिड्स दो हैं, डैश सेंट्रोमियर, सेंट्रोमियर की अगर बात करें बेटा सेंट्रोमियर तो एक ही होता है, ठीक है, तो सेंट्रोमियर आपका हो जाएगा एक, ठीक है, ओके। नेक्स्ट डैश काइनेटोकोर, अगर हम काइनेटोकोर की बात करें बेटा, काइनेटोकोर यहाँ पे देख रहे हो दो हैं, दो काइनेटोकोर है, तो इसीलिए आपका दो आ जाएगा यहाँ पे, दो काइनेटोकोर है। And dash molecules of DNA, अगर डीएनए मॉलिक्यूल की बात करें बेटा, डीएनए मॉलिक्यूल यहाँ पे एक तो इधर आपका डीएनए मॉलिक्यूल होगा और डुप्लीकेटेड डीएनए मॉलिक्यूल ये होगा, तो इसलिए डीएनए मॉलिक्यूल बेटा क्या आ जाएँगे दो, ठीक है। तो यहाँ पे देखते हैं ऑप्शन कौन सा मैच कर रहा है, ठीक है, two one two two, two one two two पहला ऑप्शन राइट है, ठीक है। चलो नेक्स्ट बात करते हैं, in human cell chromosomes are क्या होते हैं। ह्यूमन के सेल की बात करें तो उसमें क्रोमोजोम कैसे होते हैं। क्रोमोजोम बेटा सबका सेम साइज नहीं होता है, अलग-अलग लेंथ के होते हैं। तो सबसे प-, यहाँ पे दिया गया है सेम साइज एंड शेप होते ही नहीं है, अलग-अलग शेप, चार शेप के हमने पढ़े, अलग-अलग लेंथ कैरियोटाइप हमने पढ़ा है। डिफरेंट इन टिश्यूज, टिश्यूज में डिफरेंट इन डिफरेंट टिश्यूज, हर एक क्रोमोजोम का लेंथ सेम रहेगा हर एक टिश्यू में, उसमें चेंजेस नहीं होगा। Visible only during mitosis and meiosis, always condense during the entire cell cycle. Entire cell cycle में बेटा ये कंडेंस नहीं होंगे, सिर्फ आपका कंडेंसेशन कब स्टार्ट होगी, प्रोफेज के एंड की तरफ, एंड सबसे अच्छा कंडेंस फॉर्म है आपको मेटाफेज में दिखने वाला है, तो इसलिए ये नहीं होगा, ये भी गलत हो चुका है। डिफरेंट इन टिश्यू, हर अलग अलग टिश्यू में बेटा अलग अलग जीन का एक्सप्रेशन होता है, बट लेंथ अलग अलग नहीं हो जाती है, ठीक है, तो इसलिए ये बेटा आपका क्या हो जाएगा गलत। अब बचा एक ही है, विजिबल ड्यूरिंग माइटोसिस मियोसिस, बिल्कुल सही बात है, क्योंकि आपका जो माइटोसिस होते हैं, माइटोसिस या मियोसिस की जो मेटाफेज है, तो मेटाफेज के दौरान ही तो हम स्ट्रक्चर ऑफ क्रोमोसोम को अच्छे से विजुअलाइज कर पाते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ये एक डायग्राम दी गई है, मेटाफेज का डायग्राम दिया गया है, तो हमें फेज नहीं पूछा है, हमें पूछा है कि ये सब आइडेंटिफाई करना है, फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ क्या है। अगर हम फर्स्ट की बात करें, ठीक है, तो मैं लास्ट से स्टार्ट करता हूं। लास्ट वाला जो बेटा ये तो आपका क्रोमाटिड दिख रहा है, ठीक है, तो क्रोमाटिड या क्रोमोसोम हम इस चीज को लिख सकते हैं। सेकंड वाला जो है बेटा यहाँ पे ये तो सेंट्रोमियर दिख रहा है मेरे, सॉरी आपका सेंट्रोजोम में सेंट्रियोल दिख रहा है, सेंट्रोजोम या सेंट्रियोल, सेकंड वाला सेंट्रोजोम या सेंट्रियोल, जो सेंट्रोमियर है वो हो गए गलत, तो सेंट्रोमियर वाला चलो ठीक है। फिर आपका थर्ड वाला जो बेटा यहाँ पे दिया गया है that is the centromere, third वाला बेटा सेंट्रोमियर, अच्छा इधर भी है इधर भी है, अच्छा ठीक है। फर्स्ट वाला देख लेते हैं। फर्स्ट वाला बेटा सिंगल एक ही को लेबलिंग किया गया, तो एक ही को लेबलिंग किया मतलब बेटा क्रोमाटिड होगा, क्रोमोसोम तो नहीं होगा। एंड यहाँ पे दिया गया है क्रोमोसोम लास्ट में, दोनों को हम क्रोमोसोम के, हाँ बिल्कुल सही बात है, तो ऑप्शन ए बेटा आपका सही हो जाएगा। फर्स्ट वाला आपका क्रोमाटिड हो गया, सेकंड वाला आपका सेंट्रियोल, थर्ड जो है बेटा सेंट्रोमियर, सॉरी सेकंड वाला आपका सेंट्रियोल, थर्ड वाला आपका सेंट्रोमियर एंड आपका फोर्थ वाला जो बेटा आपका क्रोमोसोम है, सही है। नेक्स्ट हम बात करते हैं next question, question number 14।
एक दो स्टेटमेंट बेटा आपको यहाँ पे दिया गया है, ये कौन सी फेज से रिलेटेड है हमें बतानी यहाँ पे। मोस्ट ड्रामेटिक पीरियड, मतलब कई सारे चेंजेस होते हैं इसमें। In cell cycle involving a major reorganisation of virtually all components of the cell. Cell के जो अलग-अलग कंपोनेंट्स को वर्चुअली अलग-अलग जगह अलाइन की जाती है। चलो ठीक है, इससे तो उतना ज्यादा नहीं समझ रहा है, चलो देखते हैं। It represent the phases when the actual cell division occurs, ठीक है, it represent the phase when the actual cell division. बेटा सेल डिवीजन कौन सी फेज में होती है हमें पता है, एम फेज है, ठीक है, तो इसलिए हमारा आंसर आ जाएगा एम फेज, सीधी सीधी सी बात है, खत्म। Next 15, which stage of cell cycle of the following figures A and B represents respectively. A वाला किसको दिखा रहा है, बी वाला किसको दिखा रहा है। बी वाला तो हम देख के तुरंत, तुरंत ऐसे बता सकते हैं बेटा, ये दो सेंट्रियोल अपोजिट, सेंट्रोजोम अपोजिट पोल की तरफ जा रहे हैं, एस्टरेज बना रहे हैं और एक ही न्यूक्लियस दिख रहा है, तो बेटा ये तो सीधी सीधी बात है, ये प्रोफेज है, ठीक है, अर्ली है लेट है, बाद में देखेंगे, ऑप्शन चेक करेंगे। पहला वाला आपको दिख रहा है कि एनाफेज तो है, बट एनाफेज के बाद क्या हुआ है देखो, जो आपका क्रोमेटिड्स है वो पूरा ऑपोजिट पोल की तरफ पहुंच चुके हैं, तो हो सकता है लेट एनाफेज हो, ठीक है। चलो देख लेते हैं यहाँ पे, एक तो ए वाला एनाफेज आएगा, ए वाला एनाफेज एक ही ऑप्शन में है, बी वाला प्रोफेज एक ही ऑप्शन है बेटा, लेट एनाफेज एंड प्रोफेज दिया गया, ये आपका ऑप्शन बन गया, ठीक है। Given below is a schematic breakup of phases of cell cycle of this, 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 this दिया गया है, सेल साइकिल का फिगर दिया गया है। Which one of the following correct indication of the stage और phase in the cell cycle. अच्छा, करेक्ट इंडिकेशन में बेटा बतानी यहाँ पे। अगर मैं ए की बात करूं बेटा, ए वाला हो जाती है कैरियोकाइनेसिस, ठीक है, ए वाला क्या है बेटा, कैरियोकाइनेसिस है, ठीक है। बी वाला बेटा क्या है, प्रोफेज, मेटाफेज, इसके बाद ये आपका आ जाएगा एनाफेज, ठीक है, एनाफेज। सी वाला बेटा आ जाएगा आपका साइटोकाइनेसिस, एंड डी वाला आ जाएगा बेटा सिंथेसिस फेज, मतलब एस फेज जो बात कर रहे हैं, ये आपका, अ, जी वन एस, ये जी टू और ये बेटा एम फेज है, ठीक है। तो अगर देखें ए वाला बेटा आपका कार्योकाइनेसिस, ये साइटोकाइनेसिस दिया है, गलत है। बी वाला बेटा आपका है प्रोफेज, मेटाफेज, एनाफेज, बी वाला एनाफेज नहीं, ये प्रोफेज दिया, गलत है। सी वाला दिया गया साइटोकाइनेसिस होगा बेटा, सी वाला कार्योकाइनेसिस दिया, उल्टा कर दिया, गलत। अब डी वाला सिंथेटिक फेज है, हाँ डीएनए का रेप्लिकेशन होती है, सिंथेटिक फेज है, सही है, ठीक है। अब क्वेश्चन ये वाला बेटा क्वेश्चन, ये भी डायग्राम, तीन डायग्राम बना के दिखाया था, metaphase, metaphase 1 and metaphase 2 and prophase, sorry आपका एनाफेज, एनाफेज 1 एंड एनाफेज 2, इन तीनों का डिफरेंशिएशन मैंने करवाया था। यहाँ पे दिया है स्प्लिटिंग ऑफ सेंट्रोमियर, सेंट्रोमियर का स्प्लिटिंग कब होती है, सीधी सीधी सी बात है, सेंट्रोमियर का स्प्लिटिंग होती है एनाफेज में, ठीक है। और अब यहाँ पे हमें ऑप्शन में ढूंढना है कि एनाफेज कौन सा, माइटोसिस का एनाफेज है कि मियोसिस का एनाफेज है। बेटा होता दोनों में, बट मियोसिस के एनाफेज में पहले में नहीं होता है, दूसरे में होता है। पहले में तो होमोलोगस क्रोमोसोम का सेपरेशन होती है, वहां पे आपका क्रो-, जो आपका सेंट्रोमियर का स्प्लिटिंग नहीं होता, और माइटोटिक एनाफेज में तो होता ही है, तो माइटोटिक एनाफेज हो गया एंड दूसरा आपका क्या हो गया, एनाफेज 2 हो गया। अब ऑप्शन में ढूंढ ले तो आपका mitotic anaphase and anaphase 2, पहला ऑप्शन राइट है। Next, which one of the following never occurs during the mitotic cell division. Mitotic cell division के दौरान कौन सा कभी होता ही नहीं है। अच्छा, Coiling and condensation chromosome तो होता है बेटा। Spindle attach to the kinetochore तो ये भी होता है। मूवमेंट ऑफ सेंटर मतलब ये आपका कॉइलिंग का कंडेंसेशन, ये तो आपका बेटा प्रोफेज का हो गया। Spindle fibre attach to kinetochore तो प्रोफेज के एंड की तरफ हो गया, मतलब आपका मेटाफेज शुरू हो जाएगा। नेक्स्ट आपका movement of centrioles toward the opposite pole, centriole, ये भी प्रोफेज का ही बात है, ठीक है। और पेयरिंग ऑफ होमोलोगस क्रोमोसोम पकड़ा गया, ये आपका बेटा मियोसिस का है। किसका है बेटा ये? मियोसिस का होता है। तो ऑप्शन डी जो कि आपका कभी भी माइटोसिस के दौरान pairing of homologous chromosome, crossing over, exchange of genetic material, chiasmata formation, ये सारी चीजें कुछ भी नहीं होता है, ठीक है। अच्छा, then question number 20, question number 9 बेटा ऑलरेडी हम डिस्कस कर चुके हैं, ये गलती से रिपीट हुआ है, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर 20 देखते हैं। If there are 20 centromeres, 20 centromere है in a cell at anaphase, anaphase के दौरान 20 सेंट्रोमियर है, how many chromosomes are there in each daughter cell after the cytokinesis. अगर हम इसको इस तरीके से समझने की कोशिश करते हैं इस डायग्राम से, आप जैसे देख रहे हो ये एक एनाफेज का स्ट्रक्चर है। अब इस एनाफेज के दौरान अगर हम बात करें, इसमें दिया गया है बेटा आपका कितने क्रोमो, अगर यहाँ पे देखोगे कितने सेंट्रोमियर्स है बेटा, आप देख लो 1 2 3 4 5 6, जितने क्रोमोसोम उतने सेंट्रोमियर। तो बेटा यहाँ पे सेंट्रोमियर बेटा है 6। तो जब ये आपका साइटोकाइनेसिस खत्म हो जाएगी तो दो सेल बनेंगे बेटा यहाँ पे, ठीक है, दो सेल बनेंगे और हर एक सेल में कितना क्रोमोसोम रहेगा बेटा, 3 क्रोमोसोम रहने वाला है, ठीक है। कितने क्रोमोसोम रहेंगे बेटा, 3 क्रोमोसोम रहने वाले हैं, ठीक है। तो जितने सेंट्रोमियर हो गए, तो मतलब अगर यहाँ पे आपका 6 है, 6 सेंट्रोमियर है, तो हर एक सेल में 3 3 पड़ रहा है ना, ठीक है। तो उसी हिसाब से हमें दिया गया अगर सेंट्रोमियर में 20 है तो हर एक सेल में साइटोकाइनेसिस के बाद कितने क्रोमोसोम रहेंगे बेटा, 10, ठीक है। तो ऑप्शन देख लेते हैं, ऑप्शन में आपका दिया गया 10 20 30 40, 10 ही होगा बेटा लास्ट ऑप्शन, पहला ऑप्शन 10 बेटा, ठीक है। तो यहाँ पे आपका डिस्कशन खत्म होता। अगर आप लोगों को अभी भी कोई भी, अ, पर्टिकुलर क्वेश्चन में कुछ डाउट जा रहा है, कुछ नहीं समझा है, तो you can, uh, put your doubt in a comment section, ठीक है। तो हम लोग कोशिश करेंगे उसको आंसर करने की, और please share and like and subscribe our channel.